ये है असम का Silchar रेलवे स्टेशन। यह railway station north east frontier railway zone के तहत आता है। इस रेलवे स्टेशन पर तीन प्लेटफार्म है और यहाँ तरह-तरह की यात्रियों के लिए बेसिक एमिनिटीज को प्रोवाइड किया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से सुविधाएँ दी जा रही हैं। Silchar की बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो फुट overbridge बना है उस पर 3D कलर पेंटिंग की गई है। ये 3D कलर पेंटिंग कितनी बेहतरीन लग रही है, इसको आप देखकर ही समझ सकते हैं। जब आप Silchar पहुंचेंगे तो आपको ये फुट overbridge अपनी तरफ आकर्षित करेगा। इस तरीके के काम भारतीय Railway जगह-जगह कर रही है और यहाँ पर फुट overbridge को साफ सुथरा रखा गया है और साफ सफाई का खास ख्याल रखा गया है। यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये फुट overbridge पूरे रेलवे स्टेशन पर अलग से ही झलक रहा है और यहाँ प्रॉपर लाइटिंग की गई है। जगह-जगह सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं और सीसीटीवी कैमरे भारतीय Railway देश के ज़्यादातर स्टेशनों पर लगा रही है, जिससे वहाँ पर हो रही गतिविधियों पर नज़र रखी जा सके। यहाँ एक बार फिर से देखिए किस तरीके से ये 3D पेंटिंग की गई है। ऐसा लगता है कि सामने कोई दृश्य उभर रहा हो। तो इस तरीके की 3D पेंटिंग स्टेशंस को सुंदर कर रही है और जो लोग यहाँ पहुँचते हैं, अब यहाँ देखिए किस तरीके से परिंदों को दिखाया गया है, क्योंकि Silchar railway station Barak valley का एक खास रेलवे स्टेशन है और यहीं पास में ही जतिंगा करके एक जगह पड़ती है जहाँ पर परिंदे भारी संख्या में हर साल आते हैं और ये जगह अपने आप में काफ़ी, हम कह सकते हैं, प्राकृतिक सुंदरता से भरी हुई है। और यहाँ स्टेशन पर रेल यात्रियों को फ्री वाईफाई सेवा भी दी गई है जो कि रेलटेल दे रही है और Silchar देश भर के 170 रेलवे स्टेशनों से सीधा-सीधा जुड़ा हुआ है। यहाँ हम कह सकते हैं देश के अलग-अलग हिस्सों के लिए 14 ट्रेनें ओरिजनेट होती हैं, यानी एक महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशन है जो कि बराक वैली को देश के दूसरे हिस्सों से सीधा-सीधा जोड़ता है और इसकी साफ सफाई देखते ही बनती है। तो रेलवे का काम पूरी तरीके से इस स्टेशन पर झलक रहा है।